महादेवी वर्मा को मैंने कैसे याद किया था मैं आपको बताता हूं। महादेवी वर्मा को मैंने कैसे याद किया था मैं आपको बताता हूं। महादेवी वर्मा का क्रम मैंने कैसे याद किया था मैं आपको बताता हूं। ये महादेवी वर्मा है, ये क्या है? महादेवी वर्मा। जन्म कब हुआ था? 1907 में इनका जन्म हुआ था। कहाँ इनकी मृत्यु हुई थी? प्रयागराज में। तो महादेवी वर्मा सबसे पहले जब उठती हैं तो निहारती हैं। क्या निहारती हैं बताइए? रश्मि, यानी क्या सूर्य की किरणें निकली या नहीं निकली, यानी नीरजा यानी रात्रि गई या नहीं गई, नहीं तो एकदम सवेरा हो चुका रहता है। तब ये सांध्य गीत गाती हैं। दिन भर घूमती हैं, शाम को क्या गाती हैं? सांध्य गीत गाती हैं। और सांध्य गीत के बाद दीप शिखा जला देती हैं। क्या जला देती हैं? दीप शिखा जला देती हैं। उसके बाद इनकी यामा रचना है जो इन्हीं इन्हीं सबका संकलन है। दीप शिखा से पहले का संकलन है यामा, है ना, इन्हीं चारों का संकलन है। इनका, इनका, इनका और इनका संकलन है किसमें? यामा में। यामा में क्या है? संकलन। कोई दिक्कत बताइए, कोई दिक्कत नहीं ना? बताओ। अगर मैं बात करूं निहार, तो निहार कब की है? 1930 की। निहार कब की है? 1930 की। आप खुद बताइए, जल्दी बताइए, निहार कब की है? निहार 1930 की है। और रश्मि कब की है? जल्दी जल्दी बताओ। निहार 30 में है। सर ये क्लास डेली यूट्यूब पर 10 तारीख तक होगी नेहा कुमारी। निहार आप देखेंगे 30 की है, और रश्मि देखेंगे तो आप 1932 की है। नीरजा देखेंगे 35 की है। सांध्यगीत आप देखेंगे अगर तो सांध्यगीत कब की है बताइए? सांध्यगीत आप देखेंगे 36 की है। और यामा जो है ना, यामा, इन्हीं सबका संकलन है यामा में। यामा आपकी 40 की है। और दीपशिखा कब की है? दीपशिखा कब की है? दीपशिखा बताइए, दीपशिखा रचना 1942 की है। ठीक है, अगर आपसे कोई पूछे ऐसे मन में, निहार, रश्मि, नीरजा, सांद सांध्यगीत, यामा, दीपशिखा, उसके बाद भी होगा और वो ये होगा। देखो एक बार यहां देख लो आप, यहां देख लो आप, निहार, रश्मि, नीरजा, सांध्यगीत, यामा, दीपशिखा, सप्तपर्णा 1960, प्रथम आयाम और अग्निरेखा। यहां तक आपको याद रखना है, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। बताओ अच्छी लगी क्लास? एक घंटे आपको पूरी क्लास पढ़ाया, उम्मीद है आपको क्लास अच्छी लगी होगी। वापस आइए और आगे।